Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. तो आइए आज के हमारे हिस्ट्री के टू मिनट को कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले आपकी स्क्रीन पे एक 2018 का प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। अगर उसको रिफ्रेश करूं आपके लिए कि कौन सा वो फ्रीडम फाइटर था जिसने बायोग्राफीज लिखी मैजिनी की, गैरीबाल्डी की, शिवाजी और श्री कृष्णा की। उसके साथ साथ he stayed in America for some time and was also elected to the central assembly. तो आपने बताना है कि कौन से वो फ्रीडम फाइटर थे जो इस चीज़ के साथ जुड़े हुए थे। तो इसका आंसर है Lala Lajpat Rai. तो देखिए, अगर ऐसा आपने Lala Lajpat Rai जी को नहीं तैयार किया अपने पेपर के लिए तो ये क्वेश्चन काफ़ी डिफिकल्ट साबित होगा पेपर में आपके लिए। तो इसी के चलते हमने ये इनिशिएटिव लिया है कि अगले कुछ सात आठ लेक्चरों में जो टू मिनट में आएंगे आपके सामने, तो उसमें हम आपके लिए फ्रीडम फाइटर्स तैयार करके लेके आएंगे जो भी पिछले एक साल में न्यूज़ में थे। इससे क्या होगा, आपका काफ़ी टाइम बचेगा कि आप अपने तैयारी को, अपने टाइम को अपने स्टैटिक की तरफ डिवोट करें और जो ये करंट का पार्ट है वो हम आपके लिए तैयार करके लेके आएंगे। तो सबसे पहले जैसे कि आप देख सकते हैं, Lala Lajpat Rai जी को सिलेक्ट करने का मोटिव ये था कि पिछले जनवरी में उनकी जो बर्थ एनिवर्सरी थी, जिसके चलते पीएम मोदी ने उनको ट्रिब्यूट पे किया था। अगर हम उनकी फेमस लाइंस की बात करें तो ये काफ़ी फेमस लाइन है जो आपको पेपर में पूछी जा सकती है। अगर आपके लिए पढ़ूँ, that if I had the power to influence Indian journals, I would have the following lines printed in bold letters on the first page: milk for the infants, food for the adults and education for all. तो ये ऐसा स्टैंड अलोन लाइन भी आपसे पूछी जा सकती है कि milk for the infants, food for the adults and education for all, ये किसकी लाइन है, तो उसका आंसर हो जाएगा Lala Lajpat Rai. उसके बाद अगर मैं डिस्टिंक्टिव पॉइंट्स की बात करूं जो Lala Lajpat Rai जी से जुड़े हुए हैं, सबसे पहले कि वो पंजाब को बिलोंग करते थे, पंजाब के फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट को, और बाय प्रोफेशन वो एक लॉयर थे जो कि लाहौर के हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते थे। उसके साथ साथ उनको जो फेमस नेम्स दिए गए थे वो थे पंजाब केसरी और लायन ऑफ पंजाब। अगर मैं इन्फ्लुएंसेस की बात करूं तो वो काफ़ी इन्फ्लुएंस थे स्वामी दयानंद सरस्वती जी से। इसी के चलते उन्होंने आर्य समाज को ज्वाइन किया लाहौर में। आगे चल के वो काफ़ी डीएवी स्कूल्स का भी की भी उनके उन्होंने स्थापना की जो कि आज भी पंजाब में रन कर रहे हैं। उसके साथ साथ he believed in ideals of Hinduism and he combined these ideals with the nationalism. और उनका मानना था कि अगर ये दोनों चीज़ों को हम कंबाइन करेंगे that this will lead to the establishment of a secular state. वो ऑर्थोडॉक्स हिंदुइज्म को बिलोंग करते थे और इसी के चलते उन्होंने एक हिंदू महासभा को भी ज्वाइन किया। इसके कॉन्ट्रास्टिंग एक पॉइंट है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो ऑर्थोडॉक्स हिंदुइज्म को बिलोंग करते थे, पर उन्होंने अनटचेबिलिटी के लिए भी आवाज़ उठाई और उनका मानना था कि अनटचेबल्स के पास भी ये प्रिविलेज होनी चाहिए कि वो वेदों को पढ़ सकें, जो भी उनके मंत्राज हैं उनको रिसाइट कर सकें। तो ये कॉन्ट्रास्टिंग पॉइंट है जो आपके आंसर को सही या गलत बना सकता है। उन्होंने पंजाब जो नेशनल बैंक है, काफ़ी फेमस बैंक है पंजाब का और इंडिया का, उनको भी उसको भी फाउंड किया था इन द ईयर 1894।
और उनकी स्टेचर के चलते उनको 1920 के कलकत्ता स्पेशल सेशन में उनको प्रेसिडेंट ऑफ आईएनसी बनाया गया था। तो आपने कमेंट्स में ये बताना है, ये जो स्पेशल सेशन था कलकत्ता का, उसमें कौन सा डिसीज़न लिया गया था, क्यों, क्या इंपॉर्टेंस है इस स्पेशल सेशन की। और लास्ट में हम बात करेंगे कि 1926 में उनको डेप्टी लीडर भी सिलेक्ट किया गया था of the central legislative assembly. जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस क्वेश्चन में भी ये पूछा गया था that he was also elected to the central legislative assembly, तो उसी के चलते ये आपके पास उसका कंटेंट, ये जो सारा कंटेंट है एज सच विकीपीडिया में एज सच पूरा पेज है इसका। अगर आप एक पेज भी पढ़ के गए होते Lala Lajpat Rai को लेके तो आपका आंसर एकदम सही वहाँ पे आप कर पाते। तो एज सच इस बार आपके लिए हम सारा तैयार करेंगे, सो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आगे अगर उनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस की बात करें, इसमें पॉलिटिकल, सोशल और लिटरल लिटरेरी कॉन्ट्रीब्यूशंस की बात करेंगे तो सबसे पहले अगर हम पॉलिटिकल कॉन्ट्रीब्यूशंस की बात करें तो वो जैसे कि हर फ्रीडम फाइटर की तरह जो ऑब्वियस पॉइंट्स होते हैं, तो उन्होंने सबसे पहले जो बंगाल की पार्टीश पार्टीशन थी जो जो 1905 में हुई उसको अपोज़ किया। उसके लिए उन्होंने एक पॉलिटिकल एजिटेशन चलाई जो कि उसको अल्टीमेटली उनको डिपोर्ट कर दिया गया बर्मा में विदाउट ट्रायल, और क्योंकि उनके खिलाफ कोई ऐसा एविडेंस नहीं मिला तो उनको साथ के साथ ही रिलीज़ कर दिया गया। 1917 में उन्होंने एक home rule league of America establish की न्यूयॉर्क में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपने ध्यान रखना है। 1920 में उन्होंने उनको एक प्रेसिडेंट सेलेक्ट किया गया of the All India Trade Union Congress, और 1928 में उन्होंने एक रेजोल्यूशन निकाला अगेंस्ट द साइमन कमीशन, क्योंकि उसमें साइमन कमीशन में कोई भी इंडियन मेंबर्स नहीं थे, जिसके चलते उन्होंने एजिटेशन में पार्टिसिपेट किया और उनकी मौत हो जाती है क्योंकि उन पे एक लाठीचार्ज होता है आगे by the superintendent of police जो उस टाइम पे थे, जिसके चलते काफ़ी रोष था हमारे देश में। उसके बाद अगर मैं सोशल कॉन्ट्रीब्यूशंस की बात करूं तो सबसे पहले 1897 में उन्होंने हिंदू रिलीफ मूवमेंट को स्टार्ट किया। इस अगर रिलीफ मूवमेंट की बात करूं तो उसके पीछे कारण क्या था कि 1897 में काफ़ी फेमीन का दौर चल रहा था इंडिया में, जिसके चलते काफ़ी लोग भुखमरी की भुखमरी का शिकार हो रहे थे, तो उसके लिए उन्होंने ये रिलीफ मूवमेंट स्टार्ट किया। और 1921 में उन्होंने servants of people society start की। अगर इस सोसाइटी की बात करूं तो इसमें क्या थे, जो लोग थे वो एज ए इंटर्न रखे जाते थे, उनको ट्रेन किया जाता था ताकि वो अपने देश की आज़ादी के लिए लड़ सकें। तो ये थे उनके सोशल कॉन्ट्रीब्यूशंस। उसके आगे अगर हम लिटरेरी कॉन्ट्रीब्यूशंस की बात करें, एज सच काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप देखें तो उनके द्वारा जो जो बुक्स लिखी गई थी वो थी the story of my deportation in the year 1908, ये जब वो रिलीज़ हुए वापस आए बर्मा में से तब उन्होंने लिखी। आर्य समाज 1915 में, United States of America Hindu impression in the year 1916, और इसी एक साल बाद उन्होंने 1917 में जो इंडिया होम रूल लीग भी चलाई वहाँ पे न्यूयॉर्क में। उसके बाद 1920 में उन्होंने नेशनल एजुकेशन के ऊपर बुक लिखी the problems of national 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 education in India, उसके साथ 1928 में अनहैप्पी इंडिया बुक लिखी और लास्ट में इंग्लैंड्स डेट टू इंडिया, ये बुक्स थी उनकी इंपॉर्टेंट जो आपने ध्यान रखनी है। अगर एज सच इन बुक्स को अगर आप स्टैंड अलोन पढ़ेंगे तो एज सच इनको याद रखना बहुत डिफ़िकल्ट है, पर अगर आप Lala Lajpat Rai की लाइफ के बारे में पता होगा, जैसे कि आप आपको पता है कि उनको बर्मा को डिपोर्ट कर दिया गया था, वो आर्य समाज पे उनका काफ़ी इन्फ्लुएंस था। उसके बाद कि 1917 में वो India home rule league start करते हैं न्यूयॉर्क में, तो ऐसा ये बुक्स भी उनको लाइफ को रिप्रेजेंट करती हैं और आप इनको काफ़ी ऐसा याद रख सकेंगे। उसके बाद अगर हम उनकी न्यूज़पेपर्स की जर्नी की बात करें तो उन्होंने आर्य गैजेट के नाम से एक न्यूज़पेपर को फाइंड किया एज इट्स एडिटर, और वो काफ़ी रेगुलर कंट्रीब्यूट भी करते थे to major newspaper such as Hindi, Punjabi, English and Urdu. उसके बाद उनकी ऑटोबायोग्राफिकल राइटिंग्स की बात करें तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट नाम है और एक ही नाम है जो उनका उन्होंने अपने ऊपर ऑटोबायोग्राफी लिखी, तो उसका नाम है Young India and interpretation and a history of the nationalist movement from within. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो आपने ध्यान रखना है और ये काफ़ी स्कोप है इसका आपके पेपर में पूछे जाने का। और लास्ट में जो हमारे को विकीपीडिया से लाइन मिली मिली that he also wrote biographies of Mazzini, Garibaldi, Shivaji and Shri Krishna. यही लाइन है जो आपको पेपर में पूछी गई थी। तो आप देख सकते हैं कि एक विकीपीडिया की एक जो ऐसा सिंपल पेज भी आपका वहाँ पे प्रीलिम्स में एक आपके क्वेश्चन को आंसर कर सकता है। और लास्ट में अगर उनकी डेथ की बात करें तो जैसे हमने पहले पढ़ा था कि 1928 में उन्होंने एक एजिटेशन रन की थी साइमन कमीशन के ख़िलाफ़, और वहीं पे उन पे लाठीचार्ज हुआ था by the superintendent of police जिसका नाम था जेम्स स्कॉट, और इसी के चलते उनको जो इंजरीज आई थी वो उसको सस्टेन नहीं कर पाए और उनकी डेथ हो गई। और डेथ के टाइम पे उन्होंने ये काफ़ी फेमस स्लोगन दिया था, फेमस लाइन कही थी, अगर उसको पढ़ें, that I declare that the blow struck at me today will be the last nails will be the last nails in the coffin of the British rule in India. तो ये था Lala Lajpat Rai जी के बारे में पूरी डिटेल्स। इसके बाहर आपको ऐसा नहीं आएगा Lala Lajpat Rai जी के बारे में। अगर आपको ये इनिशिएटिव अच्छा लगा हो कि जैसे हम ये स्टार्ट किया है कि हर एक Freedom Fighter को हम कवर करेंगे आने वाले टू मिनट सीरीज़ में, सो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमको बताइए, आगे और भी हम इनिशिएटिव लेके आएंगे। और ऐसा जैसे आपको पता होगा कि एंशिएंट एंड मिडेवल में से काफ़ी टर्म्स पूछे जाते हैं कि इस टर्म का क्या मतलब है। जैसे पिछली बार आया था कि परामितास की क्या मतलब होता है अगर हम एंशिएंट इंडिया की बात करें, तो उसके लिए भी हमने एक स्पेशल सीरीज़ रन करेंगे जो कि सब उस उन टर्म्स को कवर करेगा जो कि हमारे एन सी आर टीज़ में या फिर जो हमारे ओल्ड एन सी आर टीज़ हैं, आर एस शर्मा हो गई या सतीश चंद्रा होगी, उनमें जो भी स्पेशल टर्म्स है वो आपके लिए कवर करके लेके आएंगे और आपके पास एक पीडीएफ होगा जिसको आप रेफ़र करके उन क्वेश्चंस को भी आंसर कर पाएंगे जो अभी तक आप एंशिएंट और मिडेवल में से छोड़कर आ रहे थे। इस बार हम आपके लिए हिस्ट्री का पूरा जोर लगाएंगे कि आपका कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। So thank you so much.